प्रधान मुंत्री नरेंदर बोधी गटना स्थल पर भी पहुँचे और अस्पताल भी गए प्रडितों से उन्होंने मुलाकात की। मुलाकात की बाद प्रधान मुंत्री नरेंदर बोधी ने क्या कुछ का आपको हम सुनवाते हैं सुनें। एक राज्यों के नागरिक इस यात्रा में कुछ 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 उन्होंने घवाया हैं जिन लोगों ने अपना जीवन खोया हैं। यह बहुत बड़ा दर्धनाक और वेदना से भी परे मन को बिचलित करने वाला जिन परिवार जनों को इंजरी हुई हैं। उनके लिए भी सरकार उनके उत्तम स्वास्त के लिए कोई कोर कसर नहीं छोड़ेगी। जो परिजन हमने खोये हैं वो तो वापिस नहीं लेपाएंगे। लेकिन सरकार उनके दुख में परिजनों के दुख में उनके साथ हैं। सरकार के लिए ये घटना अत्यंत घंबीर है। हर प्रकार की जाँच के निर्देश दिये गए हैं। और जो भी दोशी पाएगा उसको सक्त से सक्त सजा हो। उसे भगसा नहीं जाएगा। मैं उडिशा सरकार का भी यहां के प्रशासन के सभी अधिकारियों का जिन्हों ने जिस त्वरा से इस परिथिति में अपने पास जो भी समसादन थे लोकों की मदद करने का प्रयास किया। मैं यहां के नागरिकों का भी रुदय से अभिनंदन करता हूँ। क्योंकि उन्हों ने इस संकट की घड़ी में जाए ब्लड डोनेशन का काम हो। जाए रिश्क्यों अपरेशन में मदद की बात हो। जो भी उनसे बन पड़ता था बन करने का प्रयास किया है। खास करके इस शेत्र के युवकों ने रात भर मेहनत की है। मैं इस शेत्र के नागरीकों अभी आदर पुरवक नमन करता हूँ कि उनके सहयोग के कारण आपरेशन को तेज गती से आगे बढ़ा पाए। रेलवे ने अपनी पूरी शक्ती पूरी वबस्ता हैं रिस्क्य आपरेशन में आगे रिलीव के लिए और जल्द से जल्द ट्रैक रिस्टोर हो जातायात का काम तीज गती से फिर से आए। इन तीनों दुरुष्टी से सुवीचारी दुरुप से प्रयास आगे बढ़ाया हैं। लेकिन एक दुख की घड़ी में बहाँ स्थान पर जाकर के सारी चीजों को देख करके आया हूँ। अस्पताल में भी जो खायल नागरिक से उनसे मेंने बात की है। मेरे पास शब्द नहीं है इस वेदना को प्रगट करने के लिए लेकिन परमात्मा हम शब को सक्ति दे कि हम जल्द से जल्द इस दुख की घड़ी से निकले।